खाता बुक एप अकाउंट को आपको डिलेट करना है तो आप परमेनिट के लिए उसको डिलेट कर सकते हैं अगर आपने निया अकाउंट बनाया है और पुरान अकाउंट को डिलेट करना है तो कैसे करना है सबसे पहले आपको यहाँ जो more button है उस पर आपको click कर देना है जैसे आप यहाँ click करेंगे तो आपके सामने एक setting करके option आएंगे उस पर आपको click कर देना है और यहाँ निसे scroll करना है तो यहाँ देख सकते हैं delete खाता book उस पर आप click करेंगे तो यहाँ पर आप delete बटन जो अभी दीख नहीं रहा है तो उसको केसे करना है तो सबसे पहले यहाँ आपको बताया है कि to delete type साथी support यानि कि यहाँ आपका नाम जो रखा है खाता अबुक एप में वही type करना है तो मैं यहाँ type कर रहा हूं साथी support जैसा है यहाँ आपको यहाँ पर type कर देना है तो जैसे मैंने यहाँ type किया साथी support तो यहाँ पर देख सकते हैं delete का option आग गया है जैसे हम उस पर delete पर click करेंगे तो आपका जो account है वो permanent के लिए delete किया जाएंगे इस तरह से friend आप अपना account जो है खाता book में वो delete कर सकते हैं permanent के लिए अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को like करें और channel पर पहली बार आये है तो channel को subscribe करके जरूर जाए तक कि और भी ऐसी वीडियो जो है हम आप तक पहुँशाते रहें